आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, दिन भर की तमाम बड़ी खबरों पे आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनल। आज आपको ऐसे खबरों से रूबरू कराएंगे जो पॉलिटिक्स के सियासत के पन्नों पर एक नया इतिहास बनाते चलते हैं। पानी में गई CM नितीश कुमार की मेहनत, पीएम मोदी से मिलकर ओडिशा सीएम नवीन, नवीन पटनायक ने कह दी बड़ी बात। भाजपा के खिलाफ विपक्ष को एकजुट करने में जुटे बिहार के CM नितीश कुमार की कोशिशों को बड़ा झटका लगा है। दरअसल बीते दिनों से CM नीतीश विभिन्न राज्यों के दौरे कर वहां के मुख्यमंत्रियों और बड़े नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं। इसी क्रम में CM नितीश कुमार ने बुधवार यानी 10 मई को बीजेडी अध्यक्ष और ओडिशा के CM नवीन पटनायक से भी मुलाकात की थी। मगर CM नीतीश के साथ मीटिंग के बमुश्किल 48 घंटे बाद ही उन्होंने बड़ा बयान दिया है। CM नवीन ने कहा कि फिलहाल तीसरे मोर्चे की कोई संभावना नहीं है। इसमें बड़ी बात यह है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मिलने के बाद नवीन पटनायक गुरुवार यानी 11 मई को दिल्ली में पीएम नरेंद्र मोदी से मिले। वहीं इसके फौरन बाद उनके बयान के कई सियासी मायने निकले जा रहे हैं। दरअसल बीजेडी से के कम से कम 2024 के लोकसभा और विधानसभा चुनाव से पहले भाजपा और कांग्रेस से बराबर दूरी बनाए रखने की अपनी नीति को बदलने की संभावना नजर आ रही है। CM पटनायक ने गुरुवार को किसी भी राष्ट्रीय महत्वाकांक्षा के बगैर अपने बलबूते पर चुनाव लड़ने की पा-, अपनी पार्टी की नीति की फिर से पुष्टि की। यह पूछे जाने पर कि क्या उनकी पार्टी आने वाले चुनाव में अकेली उतरेगी, उन्होंने कहा कि यह हमेशा उनकी पार्टी का सिद्धांत रहा है। बता दें कि नवीन पटनायक उड़ीसा के वोटर्स के बीच बेहद लोकप्रिय है। इसका अनुमान इससे भी लगाया जा सकता है कि पटनायक मार्च 2000 से लगातार राज्य की सत्ता में बने हुए हैं, इसलिए केंद्र की मोदी सरकार को घेरने के लिए मु-, प्रमुख विपक्षी नेता उनके साथ गठबंधन के लिए संपर्क कर रहे हैं। फिलहाल नवीन पटनायक की पार्टी बीजेडी के लोकसभा में 12 और राज्यसभा में 8 सांसद है। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। लोकतंत्र खत्म हो जाएगा, भारत में एक ही पार्टी की सरकार होगी, CM गहलोत ने भाजपा आरएसएस पर बोला हमला। महाराष्ट्र में सियासी विवाद पर सर्वोच्च न्यायालय के फैसले पर राजस्थान के CM अशोक गहलोत ने कहा कि जनता को सतर्क हो जाना चाहिए। कुछ लोग देश में अस्थिरता लाना चाहते हैं और लोकतंत्र को समाप्त करने में जुटे हुए हैं। कांग्रेस नेता ने कहा कि वह विधायकों की जो हार्स ट्रेडिंग हुई है उस पर यह एक प्रकार से करारा तमाचा लगाया गया है। भाजपा और आरएसएस के जो फासिस्ट लोग हैं उनको सर्वोच्च न्यायालय के फैसले से कोई मतलब नहीं है। रिपोर्ट्स के अनुसार सीएम गहलोत ने कहा कि कर्नाटक में भी, महाराष्ट्र में भी, अब मध्य प्रदेश में भी इन लोगों ने सरकार गिराई, हमारी सरकार बच गई, वरना हमारा भी वही हाल होता। यह शुभ संकेत है। उन्होंने कहा कि हमें जनता में यह कहने के लिए जाना पड़ेगा कि ऐसी ताकतों से आप लोग सावधान रहे। ये लोग देश से लोकतंत्र खत्म कर देंगे, वोट वगैरह खत्म हो जाएगा और एक पार्टी की सरकार रहेगी जैसी चीन और रूस में है। मैं बार-बार लोगों को सावधान कर रहा हूं। बता दें कि अपने फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को कहा कि गत वर्ष 30 जून को महाराष्ट्र विधानसभा में बहुमत साबित करने के लिए गवर्नर द्वारा तत्कालीन सीएम उद्धव ठाकरे को बुलाना उचित नहीं था। हालांकि अदालत ने पूर्व की स्थिति बहाल करने से साफ इनकार करते हुए कहा कि ठाकरे ने शक्ति परीक्षण से पहले ही त्याग पत्र दिया था, इसलिए हम कुछ नहीं कर सकते। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। पता नहीं पाकिस्तान बचेगा भी या नहीं। इमरान की गिरफ्तारी के बाद भड़की हिंसा से फारूक अब्दुल्ला परेशान। पाकिस्तान के पूर्व पीएम इमरान खान की गिरफ्तारी के तीन दिन बाद भी पड़ोसी मुल्क में हालात सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। इस्लामाबाद से लेकर कराची तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी पीटीआई समर्थक सड़क पर उतरकर आगजनी और हिंसक प्रदर्शन कर रहे हैं। वही हिंसा आगजनी कर रही है। पीएम शहबाज शरीफ के विशेष सहायक अत्ता करार ने यह दावा किया है कि इस हिंसा में आरएसएस और भाजपा का हाथ है और इन्होंने भारत से लोग भेजे हैं जो पाकिस्तान में हिंसा और आगजनी कर रहे हैं। पता नहीं पाकिस्तान बचेगा भी या नहीं। अब भारत में नेशनल कॉन्फ्रेंस के मुखिया और जम्मू कश्मीर के पूर्व सीएम फारूक अब्दुल्ला को भी पाकिस्तान की चिंता सताई है। उन्होंने कहा कि यह देश बचेगा या नहीं या कोई नहीं जानता है। प्रदेश के शोपियां में एक जनसभा को संबोधित करते हुए अब्दुल्ला ने कहा कि पाकिस्तान जितना ठीक होगा उतना ही ठीक हम होंगे। पूर्व सीएम ने उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत से अलग होकर इस्लामी मुल्क बने पाकिस्तान के मौजूदा हालात पर बात करते हुए कहा कि पाकिस्तान में अस्थिरता है, पता नहीं यह देश बचेगा या नहीं। इससे एक दिन पहले यानी बुधवार को उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में अस्थिरता हमारे लिए बेहद खतरनाक है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV apps download करें। इंस्टा लिंक, ट्विटर, हाइकू, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं। W W W dot M N S News TV dot com पर। फिलहाल वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए MNS न्यूज पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।